क्या आप जानते हैं सफेद पेठे का जूस कितना है फायदे मन फैट कटर भी है या अधफुद जूस वजन कम करने के लिए लोग तरह तरह के डाइट प्लान फोलो करते हैं जिसमें से एक है पेठे का जूस असल में पेठे में वाटर कॉंटेंट जादा होता है कैलरी कम और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है इसको पीने से आपका पेठ लंबे समय तक भरा रहता है इससे आप ओवर इटिंग से बच जाते हैं इसलिए इसके जूस को फैट कटर भी कहा जाता है इस जूस को पीना वेट लोज जरुनी में अच्छा माना जाता है इस जूस को कैसे बनाना है आइए बताते हैं आपको पेठे का जूस कैसे बनाए सबसे पहले आपको पेठे को छीनला है फिर बीज से काट कर उसके बीज निकाल लेने हैं इसके बाद पेठे के टुकडे टुकडे करके मिक्सी जार में डाले और साथ में एक गिलास पानी भी डाले इसके बाद मिक्सी चला कर अच्छे से उसे पीस लीजिए फिर एक गिलास में जूस को निकाल लीजिए अब आप इस जूस को सिप सिप करके पीना शुरू कर दीजिए आप जूस में काली मिर्च, काला नमक और नीम भूभी मिला सकते हैं इससे जूस में स्वाध आएगा पेठी की जूस के अन्य फायदे इस जूस के पीने से ना सिर्फ आपका वजन घटेगा बलकि दिल के लिए भी लाबकारी साबित होगा इससे खराब कलोस्टोल का स्तर कम करने में मदद मिलेगी ये जूस लीवर के रोगों को भी ठीक करने में सहयता करता है इस जूस में एंटी इंफ्लमेटरी और एंटी आक्सिडेंट प्रोपरटिस पाए जाती है जूलीवर की बिमारी में रामबान इलाज है वहीं ये जूस मिर्गी और नर्वस सिस्टम से जूड़ी परिशानियों को भी ठीक करने में सहयोग करते हैं इसमें पाए जाने वाले ग्लाइकोसाइड, फॉनोलिक्स और स्ट्रेराज जैसे कई बायो एक्टिव कंपाउंट्स होते हैं जो इन बिमारियों में लाबकारी है मसल्स पेन में भी यह जूस फायते मनसाबित होता है इससे अकडन और अनिद्रा जैसी परिशानी से भी निजात मिलती है अता यह सर्दी जुकाम में भी फायते मनसाबित होता है